मेरी किसी से इस जिंदगी में बेक्तिगत ल़ाई नहीं है, बहचारी को में बात करता हूँ, मेरी सुरक्चा के जिम्मेदारी सरकार जाने क्या होगा, दाउय तो सरकार की है, मैंने तो डीजी सहाब से कही, मैं अजी से कहा। मैं सियम सहाब से कई बार मिलने का प्रियास किया नितीजबा उसे मैं उनके चीफ सेक्रेटरी से बाचीत की सुरक्षा को ले करके लेकिन जो व्यक्ति लगाता है जिस व्यक्ति को एक ट्वीट के कारण मुझे नहीं पटा कौन है क्या है जो लोग धमकी देते हैं मैंने समय समय पर दीजी सहाब को चार-चार S.P. को मैंने वो बात बता दी ज़्यादे इस लूप में नहीं लेता हूँ कि जब मैं दोरूँगा तो गिरूँगा भी मैं तहरूँगा तो ढूँँगा भी तहरा की भी कलाऊँगा उख्री में मुरी दूँगा तो समार से कितना डरू आप हमें बताओ ना गर भी ढुकेंगे जांग भी कांपेगा तो ये सभाविक है बच्पन से मैंने जहिले है मैंने देखा है समाजी की लड़ाई में समाजी की बिवस्ता में कई तरह के उतार चरो कहावत है कुटा चले हाथी चले बजार कुटा भूके आजा मेरी किसी से इस जिन्दगी में ब्यक्तिगत लराई नहीं है बहचारिक मैं बात करता हूँ काना नहीं है मिर्ची लगी तो मैं क्या करूँ तो विचारों की बात तो मैं बोलो गाना सुरक्षा ना सुरक्षा की जिम्यधारी सरकार की है मैं जार्खन की जंटा की सेवा के लिए खरा हूं हैमन्द सौरेंजी जार्खन का बेटा है लगातार यातना ही दी गई मारने का प्रिया सुने क्या गिया सेर्णी के तरह मेरी बेटी कर्पना सुरेन उठी और मुझे लगता है कि आज आम लोगों की आवाज बन चुके है देश के हिट में जार्खन महा गटबंदन के लिए मैं यहां काम कर रहा है अब मेरी सुरख्चा के जिम्मेदरी सरकार जाने क्या होगा दाय तो सरकार की है मैंने तो डी जी साहब से कही मैं आजी से कहा मैं सी एम सहब से कई بار मिलने का प्रियास किया नितीज़ भावुसे मैं उनके चीफ सेक्रेटरी से बाचीत की सुरक्षा को ले करके जिन लोगों को कोई सुरक्षा की जिम्मेदारी नहीं है दाई तो नहीं है जो सत्ता के साथ रहेंगे जिनको सुरक्षा का कोई मतलब नहीं उनको ये लोग जैड देंगे, सब कुछ देंगे, बाबा को देंगे, सब को देंगे, लेकिन जो व्यक्ति लगातार जिस व्यक्ति को, एक ट्वीट के कारण, मुझे नहीं पटा कौन है, क्या है, जो लोग धमकी देते हैं, मैंने समय समय पर, दीजी साहब को, चार-चार SP को मैंने वो बात बता दी, कह दिया, मुझे लगा इसको आपन करने की कोई ज़ूरत नहीं है, हाई तोबा मचाने की ज़ूरत नहीं है, और इतनी धमकी के बावजुद मैं बंबे गया था, मैं सलमान जी से मिला, बात की मैंने, उस दिन रात में डीनर था मेरा, मैं आबा सिद हर व्यक्ति को करना चाहिए, दुख के गरी में रहना चाहिए, तो हम तो नहीं डरे, हम तो अपना काम कर रहे हैं, हम बंबे भी गया है, हम अपनी जिम्मेदारी का निर्भान भी कर रहे हैं, खल विहार में जो गटना गटी थो रही है, वहां भी जा रहे हैं, तो हमने तो पूर्णिया में भी पूर्णिया SP, कठियार SP, मधिपुरा SP, IG, DG, हमें जब खबर मिली, इस नंबर से लोग आई हुए हैं, बीवी जगों पर, हमने नंबर तक दिया, हमने IG से दो दो बार बाचित किये, तब सत्ता में नहीं हूँ, इसके लिए हमें मर जाना चाहिए, या इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी नहीं है, मुक्मंत्री जी सत्ता वाले लोगों को समय देंगे, घर सत्ता वाले से मिलेंगे भी नहीं, तो एक कम सिकम, बिहार सरकार, इतना बेसरम तो नहों, कि आप और भारत सरकार से, ग्री मंत्री जी से भी मैंने बाचित किये, मैं बा प्राचित भी की, अमिट साजी से, फिर पत्र भी लिखा, तो सत्त के साथ आप नहीं है, तो आप मढ़िये, सरदान्जली बाद में दे दी जागी, आप निटीज बाबु तो किसी से मिलते ही नहीं, उन्ने तो मिलने ही नहीं दिया जाता है, घेर के रख दिया गया है, निती सेक्रेटरी कहते हैं दीपक बावु के सुरक्षा के लिए आपको नितीजी से मिलना होगा मैं उनके प्राइबेट सेक्रेटरी को फोन करता हूं तो कहते हैं कि मैं कह दिया हूं हम मैंने तो उनके प्राइबेट सेक्रेटरी को फोन किया कि वह मुझे मारने के साजिस की जारी ह तो कहां अंसू नहीं है सब ने अंसू नहीं कर दिया इतनी बड़ी बड़ी घटनाओं के बाबजूर ना तो केंद सरकार गंभीर हुए सुरक्षा के पड़ती तो मुझे चिंता नहीं है मैं तो आगरा हाथ जोर के करूँगा आप सुरक्षा देने में सक्सम नहीं है तो आप कहा दीजे मैं अपनी सुरक्षा खुद कर लूँगा देखे सल्मान खान की बात नहीं है या बाबा सिद्धी की बात नहीं है ना किसी गेंग की बात है मैंने सुभावी गुरूप से एक ट्वीट किया कि देश संबिदान लोक्तन से बड़ा कोई नहीं कोई वेक्ति नहीं कानून सबसे बड़ा संबिदान सबसे बड़ा उस से बड़ा यदि कोई भी सरकार किसी को बनाता है तो वो गलत है बस मैं फिर कह रहा हूँ ना मेरी किसी से नीजी दुस्मनी है ना मुझे किसी के गेंगवार से लेना देना है संबिधान और कानून और लोगतंतर की बात आएगी मैं बैचारी की बात करूँगा अब मेरी मुझे मरना ना मरना तो भगवान के हाथ में है अब मेरी सुलक्षा के जिम्मेदारी सरकार के हांत में है, अब सरकार मुझे मरवाना चाहती है, कि बचाना चाहती तो सरकार जाने, इतने समय समय पर वीडियो आउडियो देने के बावजूद एक भी SP, एक भी DIG, आईजी ने एक परतिकिरिया तक नहीं दी, तो इसका मतलब साथ है कि वो सर्दानली देने आएगा.